Accounting No Problem में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती।
Tally Prime की इस वीडियो में आप जानेंगे Voucher Numbering की मेथड्स के बारे में। इस वीडियो को हम दो पार्ट्स में बना रहे हैं, जिसमें पहले पार्ट में आप जानेंगे Voucher Numbering की Automatic Method क्या है और उसके अंदर एडवांस्ड कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं, और साथ ही आप जानेंगे इस मेथड के एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। इसके दूसरे पार्ट में आप जानेंगे Voucher Numbering की अन्य मेथड्स के बारे में। आज के अध्याय में हम वाउचर यानी बिल या इनवॉइस पर जो नंबर्स होते हैं उनके बारे में बताने जा रहे हैं। वैसे तो ये टॉपिक बहुत ही सरल लगता है क्योंकि वाउचर बनाते समय Tally हमें अपने आप ही वाउचर के नंबर्स देता है और वाउचर सेव होने के बाद फिर से वाउचर का नया नंबर हमारे सामने आ जाता है। पर Tally Prime ने हमें वाउचर के नंबरिंग को अपने हिसाब से मॉडिफाई करने यानी अपनी सुविधा के हिसाब से वाउचर पर नंबर डालने का ऑप्शन दिया है। यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि इसका उपयोग आप किसी भी वाउचर पर कर सकते हैं। वैसे इसका मुख्य रूप से उपयोग सेल्स वाउचर और रिसीट वाउचर में होता है। यहाँ पर हम आपको सेल्स वाउचर पर इनका उपयोग बता रहे हैं। यहाँ हमने अपनी कंपनी हैप्पी ट्रेडर्स ओपन की हुई है और अभी हम गेटवे ऑफ Tally पर हैं। इस कंपनी में अभी तक हमने जितने भी सेल्स वाउचर बनाए हैं उन्हें देखने के लिए डे बुक पर चलते हैं। यहाँ पर हम पूरे साल का पीरियड सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर सभी तरह के वाउचर्स दिखाई दे रहे हैं। हम केवल सेल्स के वाउचर्स ही देखना चाहते हैं तो F4 की प्रेस करेंगे और यहाँ से सेल्स सिलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए, ऐसा करते ही अभी तक हमने जितने भी सेल्स वाउचर रिकॉर्ड किए हैं वो सभी दिखाई दे रहे हैं। इसमें आप वाउचर नंबर वाले कॉलम में 1, 2, 3 से लेकर 8 तक जितने भी नंबर्स देख रहे हैं, ये सभी वाउचर नंबर अपने आप ही जनरेट हुए हैं। अब जब हम अगला सेल्स इनवॉइस बनाएंगे तो उसका नंबर 9 भी अपने आप ही आ जाएगा। चलिए हम इसे सेल्स वाउचर क्रिएशन स्क्रीन पर चलकर देख लेते हैं।
ये देखिए, यहाँ वाउचर नंबर 9 अपने आप आ रहा है। अब यदि हम ये इनवॉइस बना लेंगे तो इसके बाद 10 भी अपने आप ही आ जाएगा और यह सिलसिला आगे भी इसी तरह चलता रहेगा। यानी कि आप एक बात तो समझ ही गए होंगे कि Tally में अभी Voucher Numbering का काम ऑटोमेटिकली हो रहा है। पर कई बार आपने किसी पार्टी का बिल देखा होगा तो उसमें इस तरह की नंबरिंग दिखाई देती है। इसमें आगे की ओर शॉर्ट में कंपनी का नाम होता है और पीछे की ओर वो इनवॉइस जिस फाइनेंशियल ईयर में बना होता है वो लिखा होता है। यदि आप भी अपने बिल या किसी अन्य वाउचर में इसी तरह की नंबरिंग करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं, आइए देखते हैं। इसके लिए हमें उस वाउचर टाइप को ऑल्टर करना होगा जिसमें हम इस तरह की नंबरिंग करना चाहते हैं। हम सेल्स वाउचर में इस तरह की नंबरिंग करना चाहते हैं तो ऑल्टर के साथ G press करेंगे और यहाँ ऑल्टर मास्टर पर जाकर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ वाउचर टाइप पर जाएंगे और फिर यहाँ सेल्स पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, वाउचर टाइप ऑल्टरेशन स्क्रीन आ रही है। हम एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। मेथड ऑफ Voucher Numbering के आगे 5 तरह की मेथड्स दिखाई पड़ रही हैं। हम इन सभी के बारे में एक एक करके समझेंगे। अभी हम इनमें से ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर रहे हैं। ध्यान रखें, Tally में बाय डिफॉल्ट यही मेथड सिलेक्टेड रहती है। एंटर प्रेस करेंगे। अगला ऑप्शन है Use advanced configuration. हम Voucher Numbering से संबंधित एडवांस्ड कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हैं, इसलिए इसे यस करके एंटर प्रेस करेंगे। ऐसा करते ही देखिए यहाँ एक नई स्क्रीन ओपन हो गई है। इसमें सबसे पहले स्टार्टिंग नंबर है, इसमें बाय डिफॉल्ट 1 लिखा हुआ है। हमें यहाँ पर एक ही रखना है, पर यदि आप किसी और नंबर से वाउचर की काउंटिंग शुरू करना चाहते हैं तो वो नंबर आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। जैसे यदि आप पहले मैनुअल Accounting कर रहे थे और वर्ष के बीच में ही आपने Tally पर Accounting शुरू कर दी। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि मैनुअल Accounting करते हुए आपने 1 से 40 नंबर तक सेल्स वाउचर बना लिए थे और अब आप Tally में सेल्स वाउचर नंबर 41 से बिलिंग करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर 41 टाइप कर दें। ऐसा करने से आपके Tally पर सेल्स वाउचर का नंबर 1 से शुरू न होकर 41 नंबर से शुरू होगा। पर यदि मान लीजिए आपने Tally में पहले से ही कुछ सेल्स वाउचर बनाए हुए हैं, जैसे कि अभी हमने 8 वाउचर्स बनाए हुए हैं, और अब हम यहाँ पर नंबर 9 डाल देते हैं और इसे सेव कर लेते हैं। और अब इस स्क्रीन को भी सेव कर लेते हैं ताकि सेल्स वाउचर टाइप भी सेव हो जाए। तो देखिए, अभी हमने Tally में जो 1 से 8 नंबर तक सेल्स वाउचर बनाए थे उन सभी के नंबर बदल गए हैं। हमारे 1 नंबर वाउचर का नंबर बदलकर 9 हो गया है, 2 नंबर का वाउचर 10 हो गया है और इसी तरह से पहले से बने हुए सभी वाउचर के नंबर्स चेंज हो गए हैं। कहने का मतलब ये है कि हमारे सेल्स वाउचर अब 1 की जगह 9 नंबर से शुरू हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने 9 टाइप कर दिया है। अब हम वापस वाउचर टाइप ऑल्टरेशन स्क्रीन पर चलते हैं। क्योंकि हम वर्ष के शुरू से ही Tally में Accounting कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें किसी प्रकार का बदलाव करने की आवश्यकता नहीं है। हम फिर से 1 टाइप कर रहे हैं और एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। अब बात करते हैं इन चारों ऑप्शंस की। ये चारों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो पहले हम नीचे के इन दो ऑप्शंस को समझ लेते हैं, उसके बाद ऊपर के ऑप्शंस समझ लेंगे। आइए पहले समझते हैं प्रीफिक्स किसे कहते हैं। हिंदी में प्रीफिक्स का अर्थ होता है उपसर्ग, यानी किसी शब्द के पहले लगाया जाने वाला शब्द। अब चूंकि यहाँ हम जैसा कि इस बिल में दिखाई दे रहा है उसके अनुसार वाउचर नंबर के पहले कुछ शब्द जोड़ना चाहते हैं, तो यहाँ प्रीफिक्स का अर्थ होगा वाउचर नंबर के पहले लगाया जाने वाला शब्द। हम प्रीफिक्स के रूप में अपनी कंपनी हैप्पी ट्रेडर्स का शॉर्ट फॉर्म HT जोड़ना चाहते हैं। तो आइए इसके लिए एंटर प्रेस करते हुए प्रीफिक्स डिटेल पर चलते हैं। यहाँ पहले एप्लीकेबल फ्रॉम में हमें वो तारीख टाइप करना है जिस तारीख से हम बिल की नंबरिंग के शुरू में HT लिखना चाहते हैं। यदि यहाँ हम 1 अप्रैल टाइप कर देंगे तो अभी ये जो 1 अप्रैल से वाउचर्स बने हैं उनके नंबर के आगे भी इस तरह से प्रीफिक्स लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा। हम आखिरी वाउचर जो कि 30 सितंबर को बना था उसके बाद से जो नए वाउचर बनाएंगे उनमें HT लिखना चाहते हैं, तो यहाँ हम 1 अक्टूबर टाइप करेंगे और यहाँ पर्टिकुलर में HT type करेंगे। अब बिल नंबर इस तरह दिखाई पड़ेगा जो कि ठीक नहीं लग रहा है। यदि हम इसके बाद स्लैश लगा देंगे तो हमारा बिल नंबर इस तरह दिखाई देगा। आप चाहें तो यहाँ स्लैश की जगह कोई दूसरा सिंबल भी यूज कर सकते हैं। हम एंटर करके आगे बढ़ रहे हैं।
अब हम सफिक्स डिटेल्स वाले कॉलम पर आ गए हैं। आइए पहले समझ लेते हैं सफिक्स किसे कहते हैं। जिस तरह वाउचर नंबर के पहले जो शब्द लगाते हैं उसे प्रीफिक्स यानी उपसर्ग कहते हैं, उसी तरह वाउचर नंबर के बाद में जो शब्द लगाते हैं उसे सफिक्स यानी प्रत्यय कहते हैं। हम इस बिल में दिखाई दिए अनुसार अगर कोई सफिक्स जोड़ना चाहते हैं तो उसकी डिटेल हमें इस कॉलम में टाइप करनी होगी। एप्लीकेबल फ्रॉम में आप वो तारीख टाइप करें जब से आप सफिक्स देना चाहते हैं। हम 1 अक्टूबर से ही वाउचर नंबर में सफिक्स भी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर 1 अक्टूबर टाइप कर देंगे। अब एंटर प्रेस करेंगे। अब हम पर्टिकुलर्स पर आ गए हैं। यहाँ हमें सफिक्स टाइप करना है। हम सफिक्स के रूप में फाइनेंशियल ईयर को रखना चाहते हैं तो यहाँ हम पहले स्लैश टाइप करेंगे, जिससे ये सफिक्स मुख्य इनवॉइस नंबर से बिल्कुल भी जुड़ा हुआ ना रहे। स्लैश के बाद हम 22-23 टाइप कर देंगे और इन चेंजेस को सेव कर लेंगे। अब हम सेल्स वाउचर ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ अभी भी वाउचर नंबर सिंपल फॉर्मेट में ही दिखाई दे रहा है क्योंकि वाउचर की तारीख 30 सितंबर है। हम इसकी तारीख बदलकर 1 अक्टूबर कर लेते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर प्रीफिक्स और सफिक्स दोनों दिखाई पड़ रहे हैं और उनके बीच में वाउचर नंबर भी आ रहा है। प्रीफिक्स और सफिक्स हमें 30 सितंबर के बजाय 1 अक्टूबर से इसलिए दिखाई दे रहे हैं क्योंकि एप्लीकेबल फ्रॉम में हमने तारीख 1 अक्टूबर रखी थी, यानी कि हम 1 अक्टूबर और उसके आगे की डेट में जो भी इनवॉइस बनाएंगे उन पर ही प्रीफिक्स और सफिक्स का प्रभाव दिखाई देगा। चलिए हम एक एक करके दो वाउचर बना लेते हैं। ये देखिए, 1 अक्टूबर के बाद के इनवॉइस नंबर नए फॉर्मेट में आ रहे हैं। हम वापस वाउचर टाइप ऑल्टरेशन स्क्रीन पर चलते हैं।
आइए बात करते हैं इन दोनों की। इन्हें समझने के लिए हम कुछ चित्रों का सहारा लेंगे। यदि आप Width of Numerical Part में कुछ भी टाइप नहीं करते और Prefill with ZERO को नो रखते हैं तो अभी हमने आपको जिस तरह के वाउचर नंबर दिखाए थे उसी तरह से दिखाई पड़ेंगे। और यदि हम Width of Numerical Part के आगे 4 टाइप कर दें और Prefill with ZERO को नो रखते हैं तो वाउचर नंबर इस तरह से दिखाई पड़ेंगे। यहाँ ध्यान रखें, आप 4 की जगह 3 या 5 या कोई दूसरा अंक भी टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर हम जितने नंबर टाइप करेंगे उतनी Width of Numerical Part यानी न्यूमेरिकल पार्ट के बीच की दूरी उतनी ही कम या ज़्यादा हो जाएगी। हम Width of Numerical Part के आगे 4 ही रखते हुए Prefill with ZERO को यस करके इसे सेव कर लेते हैं। ये देखिए, सभी इनवॉइस नंबर के आगे 0 आ गई और total width of numerical part 4 है। यहाँ पर एक और बात ध्यान रखें, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, हमने Width of Numerical Part और Prefill with ZERO जो भी सेटिंग की थी वो फाइनेंशियल ईयर के शुरू से एप्लीकेबल होती है। यहाँ एक और बात का ख्याल रखें, Tally प्रीफिक्स, वाउचर नंबर और सफिक्स तीनों को मिलाकर 16 डिजिट से ज़्यादा डिजिट के वाउचर नंबर अलाउ नहीं करता है। हम वापस वाउचर टाइप ऑल्टरेशन स्क्रीन पर चलते हैं। आइए बात करते हैं Restart Numbering के बारे में। ये देखिए, अभी यहाँ जो लिखा है उसका मतलब है कि 1 अप्रैल से बिल नंबर 1 से बिलिंग शुरू हो और ये सीरीज एक साल तक चलती रहे और अगले साल फिर से 1 अप्रैल से बिल नंबर 1 से शुरू हो। अब हम पर्टिकुलर्स पर चलते हैं। ये देखिए, यहाँ कई ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ हम मंथली सिलेक्ट कर रहे हैं और अब यहाँ पर जो लिखा है उसका मतलब है कि 1 अप्रैल के बाद से जो भी वाउचर बनेंगे उनकी शुरुआत हर माह एक नंबर से होगी। यदि हम इस तरह की नंबरिंग कर देते हैं तो उससे ये होगा कि हर माह एक जैसे बिल नंबर आएंगे। जैसे अप्रैल में भी 1, 2, 3 से बिल नंबर शुरू होंगे और मई में भी 1, 2, 3 से ही शुरुआत होगी और इसी तरह आगे के सभी महीनों में भी इसी तरह की नंबरिंग आएगी। हम इसे सेव कर देते हैं और इसका इफेक्ट देख लेते हैं।
ये देखिए, हर माह बिलिंग एक नंबर से शुरू हो रही है। अब इससे तो बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि हर माह में एक जैसे बिल नंबर कैसे हो सकते हैं। आइए इसे भी हम ठीक कर देते हैं। इसके लिए हम वापस वाउचर टाइप ऑल्टरेशन स्क्रीन पर आ गए हैं। अब हम यहाँ चित्र में बताए अनुसार चेंजेस कर लेंगे। अब इसे सेव कर लेंगे और इसका प्रभाव भी देख लेते हैं। ये देखिए, अब हर महीने का पहला वाउचर एक नंबर से शुरू तो हो रहा है, पर उसके पहले ये भी लिखा है कि ये वाउचर किस माह का है। ध्यान रखें, प्रायः इस तरह की नंबरिंग ठीक नहीं होती है। हम वापस वाउचर टाइप ऑल्टरेशन स्क्रीन पर चलते हैं। अब इन सभी को हटाकर पहले वाली स्थिति में आ जाते हैं और अब इसे सेव कर लेते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमने आपको बताया था कि बाय डिफॉल्ट Tally इस ऑटोमेटिक नंबरिंग मेथड को ही उपयोग करता है। आइए अब बात करते हैं इसके फायदे और नुकसान की। जैसा कि हमने आपको अपनी वीडियो नंबर 37, जो कि डे बुक से संबंधित थी, उसमें बताया था कि यदि आप पहले से बने वाउचर्स के बीच में कोई नया वाउचर बना देते हैं या बीच का कोई वाउचर डिलीट कर देते हैं तो उसके बाद के सभी वाउचर्स के नंबर बदल जाते हैं। जैसे कि हम 8 नंबर का वाउचर डिलीट कर रहे हैं। ये देखिए, जो वाउचर पहले 9 नंबर का था अब उसका नंबर बदलकर 8 हो गया है और जो 10 का था वो अब 9 हो गया है। इसका प्रभाव ये होता है कि हमने अपने कस्टमर्स को प्रिंट करके जो बिल दिए होंगे उन पर पहले वाले नंबर होंगे और हमारे रिकॉर्ड में बीच में नया वाउचर बना देने से या बीच का कोई वाउचर डिलीट कर देने से उसके बाद के सभी नंबर्स बदल गए होंगे। अब जब हम बदले हुए बिल नंबर के साथ जीएसटी पोर्टल पर बिल्स की डिटेल्स अपलोड करेंगे और हमारा कस्टमर बिल की डिटेल जीएसटी पोर्टल पर चेक करेगा तो दोनों में अंतर आएगा, जिससे एक नई प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। इसलिए ध्यान रखें कि जब आप ऑटोमेटिक नंबरिंग वाली मेथड उपयोग कर रहे हो तो बीच में कोई वाउचर इंसर्ट ना करें। इसी तरह यदि कोई वाउचर हटाना चाहते हैं तो वाउचर को डिलीट करने की जगह वाउचर को कैंसिल करें। तो दोस्तों, Voucher Numbering की इस वीडियो में आपने ऑटोमेटिक मेथड्स के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसके बाद वाली वीडियो, जो कि इसका दूसरा पार्ट है, उसमें हम आपको Voucher Numbering की अन्य मेथड्स के बारे में बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching this video.